हेलो एब्रीवान कैसे हूँ आप सब तो गाईज आस तारीख हो चुकी है किस जनवरी 2023 और हर रोज की तरह हमारे सामने आज भी आईपियल 2023 को लेकर इसके साथ ही आईपियल की सभी टीमों के रिगार्डिंग जितनी भी दिन भर की बड़ी और इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल कर आईए उन सभी को लेकर हम आपके सामने आ चुके हैं तो ऐसे में यह वीडियो बहुत ही जादा इंट्रेस्टिंग हो करने वाली है तो यह वीडियो आप लोगों को बिल्कुल विस्किप नहीं करनी है लेकिन इसके साथ ही अगर आप लोग हमारी चैनल को पहली बार विजट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन मेल को जरूर दवाईए जिससे हमारी वीडियो उसकी अपडेट आप तक सबसे पहले बहुत सके तो गाइस बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारे आज के दिन की सबसे पहली अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं और यह अपडेट निकलकर आ रही है रिकी पॉंटिंग के रिकार्डिंग जहां पर आप में से सारे ही लो प्रिजिकर लिए उनकी टीम के साथ प्रिजेंट नब यह नहीं पाएंगे लेकिन वह कि जाधा हूँ पाथे हैं वह जुअनुके साथ रिषाप पंता को डेली गैपिटल्स के व्रेसिंग रूम में काफी ज़्यादा रिस्पेक्ट किया जाता है उनके ऐसा करने से DC की टीम में एक नया मोटिवेशन आ सकता है कि किसी भी तरीके से अगर वो DC की टीम को थोड़ा सा मोटिवेट कर पा रहे हैं या फिर नहीं है उस बात से ज़्यादा फरक नहीं बढ़ता तो ऐसे में चाहते हैं कि रिशब्पन अगर उस टाइम तक थोड़ी बहुत ठीक हो जाते हैं तो फिर इनको डैली कैपिटल्स की ठीम की थोड़ी सी हेल्प करनी चीए कॉमेंट करके आप लोग बताईए आपका क 15 करोल से 20 करोल के बीच में देखने को मिलने वाला था लेकिन अब इसको फिलाल के लिए कम कर दिया गया है जहां पर 15 करोल के हटाकर अब आप लोगों को विमेंस आईपियल में हर एक टीम का बैलन्स पर 12 करोल देखने को मिलेगा यह रिपोर्ट फिलाल क्रिक बस की है तो आप लोगो के लिए इस पर यकीन कर सकते हैं लेकिन अगर इसमें कोई भी चेंजे होते हैं तो हम आपको अपने चैनल के उपर आपडेट कर देंगे आगे बढ़त करते हैं हमारे आज के दिन की पीसरी वड़ी अपडेट के बारे में और गाइस अप्डेट निकलकर आ रह ऐसे में यह मुकाबला हमें दिन में डेल बज़े से भारती समय असुसार स्टार्ट होते विए देखने को मिलने वाला है और यह मुकाबला खेला जाएगा शहीद वीर नायरेंड सिंग इंट्रनाइस्ट्र क्रिकेट स्टेडियम राइपूर में तो ऐसे में काफी ज्यादा म मज़ा भी आया था तो कॉमेंट करके आप लोग बताईए कि आपके हिसाब से भारत की टीम इस मुकाबले में न्यूसिलेंड को हराकर सीरीज को यहीं पर रैप आप कर पाईगी या फिर नहीं हम आगे बढ़ते हैं हमारे आज के दिन की चौती बड़ी अपडेट के बारे से ज़्यादा का प्रॉफिट जनरेट करते हुए देखने को मिलेगा अब हो सकता है कि आपने से काफी सारे लोगों के दिमाग में प्रॉफिशन चल रहा हो कि 10 करोड तो इसके हिसाब से काफी कम है क्योंकि ऑफिस सी बात है IPL की टीम में वहां पर मौजूद है और इसके स साथ भी ऐसा हुआ था कि फर्स सीजन में बहुत ज्यादा प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पाए थे लेकिन क्योंकि इस बार मिनिया आइपिल को बहुत अच्छा सपोर्ट मिलाए तो ज्यादा तर जो चीज़े स्टार्ट होती है वो तो फर्स्ट एर अक्सर हम देखने की ल ऐसी लीक से तो मिनी आइपिल इंसे कहीं ज्यादा आगे चल रहा है आगे बढ़ते हैं गाई जर बात करते हैं हमारे आज की पाच्वी बड़ी अपडेट के पारे में और गाईज ये अपडेट मिनी आइपिल के रिगार्डिंग निकल कर आ रही है जहाँ पर एक बड़ी पोजल आया है जहां पर काफी ज़्यादा फनी इंसिडेंट हुआ था और एक जो फैन है वो मुकाबला देखने के लिए आये थे वह अपने साथ बेसिकली एक बोल्ड लेकर आये थे जिसमें उन्होंने रिखा था कि वह इन से एक परीके से पोस्ट कर रहे थे इनको कि वह सब्सक्राइब इस एक तरीके से जो ओवर्सीज नंबर ओफ एलेर से वह तो चार ही देखने को मिले हैं क्योंकि वहारत के बात करें मैंस और विमेंस में तो उसमें काफी चदर डिफरेंस आ जाता है विमेंस आई पीएल के अगर बात की जाए तो वहां पर अगर आप तो आपको काफी सारे इंडियन प्लेयर्स की जरुदप पड़ेगी तो उतनी ज़्याता बेंज्स स्रेंट मौजूद ना होने के करणंग पांच ओवर्सिस प्लेयर्स के साथी छे भारती प्लेयर्स के साथ आप लोगों को विमन्स आइपल की प्लेइंग 11 व्होह मुट भी कहा ता कि शायद ये उनका आखरी सीजन हो सकता है लेकिन ऐसे में चैने सुपर केंग्स की टीम ने कहा है कि यह अभी भी होपफुल है कि शायद एमस्टी इस साल के बाद भी कैप्टेंशी को कंटीन्यू करें CSK ने कहा कि जब तक MSD चाहते हैं तब तक वो ही चैने सुपर केंग्स की टीम के कैप्टें रहेंगे लेकर CSK के टीम ने अभी सोचा ही नहीं है इस बारे में कि वो अगला कैप्टेंग किसे अपॉइंट करने वाले हैं इनके अकॉर्डिंग महेंद सिंधोनी जैसा कैप्टन अगर आपके पास हो तो इनको ज़्यादा सोचने की जरुरत नहीं पड़ती है सारी के सारी रिस्पॉंसिबिलिटी एमेश्टी अपने कंदू पर उठा लेते हैं और इसके साथ ही वही डिसाइड करते हैं CSK के टीम में कि आगे का फ्यूचर क्या होने वाला है किस तरीके से CSK के टीम अपने गेम के अब आउट जाएगी तो ऐसे में इनके अकॉर्डिंग चैने सुपर केंग्स की टीम के सा और यहां पर दुनिया के नंबर वन बैट्समें बन चुके हैं और जिस तरीके की फॉर्म में वो नजराने हैं ऐसा लगनी राकिया आने वाले काफी टाइम तक कोई बहां से हटाने भी वाला है लेकिन अगर आप लोग उनके टीवेंटी परफॉर्मेंस को ओडियाइए प अच्छा करते हैं तो उसके हिसाब से आपको टेस्टी में शामिल कर लिया जाता है तो सुरिकुमार याद हो कि लास्ट के दस ओडियाई पारियों को अगर आप लोग देखें सुरिया के स्कूर कुछ इस तरीके से हैं 31 इसके साथी 46 34 489 13 16 27 तो यह उनके स्कूर हैं बिल्क अर स्कूर आप